नमस्कार, मैं हूं ज्योतिष कुमार। ये देख लीजिए सवाल है, जीरो दशमलव थ्री फाइव सेवन हेक्टेयर में कितना एकड़ और डिसमिल होगा, जीरो दशमलव टू टू नाइन जीरो हेक्टेयर में कितना एकड़, जीरो दशमलव सेवन एट जीरो हेक्टेयर में कितना एकड़। इतना यदि रकबा है आपके खतौनी में तो कितना एकड़ कितना डिसमिल होगा, इसको देख लीजिए। तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फुट एक एकड़ में होता है। और ये पहला स्टेप में देख लीजिए। और एक हेक्टेयर लिख लीजिए, एक हेक्टेयर बराबर एक लाख आठ हजार नौ सौ वर्ग फुट, वर्ग फुट। पूरा वीडियो देखिए। अब एक एकड़ बराबर, एक एकड़, एक एकड़ बराबर तिरालीस हजार पाँच सौ साठ बटे एक लाख आठ हजार नौ सौ बराबर जीरो दशमलव फोर जीरो जीरो हेक्टेयर होता है। एक एकड़ बराबर लिख लीजिए, एक एकड़, एक एकड़ बराबर जीरो दशमलव फोर जीरो जीरो हेक्टेयर। और दूसरा स्टेप में देख लीजिए, सेकंड स्टेप में एक हेक्टेयर लिख लीजिए, एक हेक्टेयर बराबर इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार वर्ग मीटर, वर्ग मीटर। इसका उपयोग और इसका उपयोग भी होता है, ये दोनों का उपयोग होता है। तो देख लीजिए, एक एकड़ बराबर जानते हैं, लिखा गया है ऊपर में, एक एकड़ बराबर तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फीट होता है, वर्ग फुट लिख लीजिए। अब हमको इसको वर्ग मीटर में बदलना है हेक्टेयर जानने के लिए। इसके लिए एक, एक वर्ग मीटर बराबर कितना वर्ग फुट होता है इसको देख लीजिए। एक वर्ग मीटर, एक वर्ग मीटर बराबर तीन दशमलव दो आठ गुणा तीन दशमलव दो आठ बराबर होता है, गुणा कर लीजिए, ये दस दशमलव, दस दशमलव सात पाँच आठ चार वर्ग फीट, वर्ग फुट होता है। एक वर्ग मीटर में इतना वर्ग फीट होता है, एक वर्ग मीटर बराबर दस दशमलव सात पाँच आठ चार वर्ग फुट होता है। अब एक एकड़ बराबर इतना है, इसको वर्ग मीटर में बदलने के लिए देख लीजिए, तिरालीस हजार पाँच सौ साठ बटे दस दशमलव सात पाँच आठ चार कर दीजिए तो बराबर होगा। कैलकुलेट करके देख लीजिए कि कितना मीटर होता है इसको।
एक एकड़ बराबर लिख लीजिए फोर जीरो फोर यानी कि एट दशमलव में नौ दो वर्ग मीटर। एक एकड़ बराबर इतना वर्ग मीटर होगा। कैलकुलेट कर लीजिए। अब हमें यहाँ पर हेक्टेयर में बदलने के लिए देख लीजिए कुछ डिफरेंस होता है, तो ये चालीस अड़तालीस बटे नौ दो कर दीजिए, चार हज़ार अड़तालीस दशमलव नौ दो बटे इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो बराबर होगा जीरो दशमलव four zero four eight हेक्टेयर, इतना होता है। तो लिख लीजिए एक एकड़, दूसरा स्टेप में एक एकड़ बराबर जीरो दशमलव four zero four eight हेक्टेयर होता है, इतना इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग ये सवाल को हल करेंगे। ये देख लीजिए, यहाँ पर पहला सवाल है जीरो दशमलव थ्री फाइव सेवन हेक्टेयर में कितना एकड़। इसको जानने के लिए जीरो दशमलव फोर जीरो जीरो कर दीजिए, बराबर कितना होगा। इससे यदि यहाँ से जानेंगे तो ये बराबर होता है ये जीरो दशमलव एट नाइन टू फाइव एकड़ होगा। इसका उपयोग करते हैं वो सब देख लीजिए। एक हेक्टेयर बराबर एक लाख आठ हजार नौ सौ वर्ग फुट का, तो इतना एकड़ होगा, ठीक। और दूसरा स्टेप में, दूसरा स्टेप का हेक्टेयर निकाले हैं एक एकड़ को, उसमें देख लीजिए इसी का जीरो दशमलव थ्री फाइव सेवन हेक्टेयर बटे जीरो दशमलव four zero four eight हेक्टेयर, एक एकड़ के हेक्टेयर है। अब बदल भाग कर दीजिए, सॉरी भाग कर दीजिए, इसको भाग करने पर जीरो दशमलव एट एट एकड़ होगा। इतना कितना डिफरेंस है देख लीजिए, यहाँ पर एट नाइन है तो यहाँ पर एट एट। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से जान सकते हैं। ये दोनों स्टेप को देखिए, कंफ्यूज नहीं होंगे। और दूसरा में देख लीजिए, दूसरा सवाल है जीरो दशमलव टू टू नाइन जीरो में कितना एकड़ होगा। तो इससे भाग करेंगे पहला स्टेप से जीरो दशमलव फोर जीरो जीरो से, तो बराबर होगा। इससे हल करेंगे तो देख लीजिए, कैलकुलेट कर लीजिए हल करके, तो ये होता है ये जीरो दशमलव फाइव सिक्स एकड़, इतना एकड़ होता है। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से जान सकते हैं, इजी तरीका से। ये फाइव सेवन एकड़ होगा, सॉरी यहाँ पर फाइव सेवन होगा, फाइव सेवन लिख लीजिए, जीरो दशमलव फाइव सेवन एकड़। अब दूसरा स्टेप से निकाले हैं जीरो दशमलव two five nine zero two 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 है, टू टू नाइन जीरो बटे जीरो दशमलव फोर जीरो फोर एट बराबर होगा जीरो दशमलव पाँच छः एकड़, इतना होता है। यहाँ पर डिफरेंस देख लीजिए, यहाँ पर फाइव सिक्स है और यहाँ पर फाइव सेवन। इस प्रकार से आसानी से जान सकते हैं। और अगला देख लीजिए, अगला हम लोग जानेंगे जीरो दशमलव सेवन एट जीरो हेक्टेयर में कितना एकड़, तो जीरो दशमलव फोर जीरो जीरो बराबर एक दशमलव नौ पाँच एकड़ होगा। और इसी को दूसरा स्टेप से निकाले हैं हेक्टेयर एक एकड़ का, उसमें से देख लीजिए जीरो दशमलव सेवन एट जीरो बटे जीरो दशमलव फोर जीरो फोर एट तो बराबर होगा ये एक दशमलव नौ दो एकड़। ये देख लीजिए डिफरेंस को देख लीजिए, यहाँ पर नाइन टू है, यहाँ पर नाइन फाइव है। इस तरह से बहुत ही आसानी से जान सकते हैं। ये दोनों का उपयोग होता है।